Hello friends, this is the fifth lecture of limit chapter. In this video we are talking about existence of limit. जानेंगे क्या कंडीशन फॉलो करना चाहिए कि किसी पॉइंट पर limit एग्जिस्ट करे। उससे भी पहले हम लोग जानेंगे right hand limit, left hand limit के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही इस वीडियो के लाइक के बटन को दबा दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा चैनल पे जाके कि आपको कोई भी वीडियो हमारा मिस आउट ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स बिना टाइम गवाए अपने इस वीडियो को हम लोग कर लेते हैं शुरू। फ्रेंड्स एग्जिस्टेंस ऑफ limit को अच्छे से समझते हैं, लेकिन उससे भी पहले एक बात कि limit किसी भी एक पॉइंट का निकलता है। फिर से रिपीट कर देता हूँ, limit किसी भी एक पॉइंट पर निकलता है। तो चलिए अब देख लेते हैं right hand limit left hand limit क्या है, और उसके बाद बात करेंगे हम लोग एग्जिस्टेंस ऑफ limit के बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए friends, left hand limit right hand limit, क्योंकि इसके आगे राइट लेफ्ट लग लिखा हुआ है तो इसका कुछ ना कुछ मतलब होगा कि राइट और लेफ्ट क्या मतलब है। तो एक्स टेंस एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ एक एग्जाम्पल कि एक्स टेंस टू रहा होगा कोई टू, तो एक्स तो नॉट इक्वल टू टू होगा, पहले वीडियो में हम लोग बात कर लिए हैं। तो टू की तरफ जब हम लोग लेफ़्ट साइड से मूव करेंगे तो लेफ़्ट हैंड limit कहेंगे, और जब राइट साइड से टू की ओर आएँगे तो उसको क्या कहेंगे, राइट हैंड limit. फिर से बात कर लेते हैं, अगर कोई पॉइंट टू है एग्जाम्पल के लिए कि एक्स टेंस टू टू हो रहा है तो एक्स तो नॉट इक्वल टू टू होगा, x not equal to two होगा। और अगर हम लोग टू की ओर, पॉइंट टू की ओर लेफ़्ट साइड से मूव कर रहे हैं तो जो वैल्यू आएगा limit का वो लेफ़्ट हैंड limit कहलाएगा। और अगर हम लोग राइट साइड से मूव करेंगे टू की ओर तो वो क्या कहलाएगा, राइट हैंड limit. तो ये हो गया इसका एक थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन। तो अब चलिए लेफ़्ट हैंड limit को अच्छे से जान लेते हैं, उसके बाद राइट हैंड limit. तो देखिए इसका सिंबल क्या होता है, limit x tends to a minus f x. अब लेफ़्ट हैंड limit को कैसे पहचानेंगे, तो x tends to a minus, a कोई कांस्टेंट है, बात तो बताने वाली नहीं है, तो x tends to a minus मतलब हम लोग लेफ़्ट से ए की ओर मूव कर रहे हैं, किसी पॉइंट की तरफ हम लोग लेफ़्ट साइड से जा रहे हैं। नंबर लाइन से भी आप लोग समझ सकते हैं, तो वो भी मैं बताऊंगा, पहले आप साइन देख लीजिए। अब पहला में है कि ए माइनस ज़ीरो, तो ए माइनस सम very small value, a minus very small value, तो भी वो ए ही होगा, इसीलिए सेकंड में आपको ए माइनस सिर्फ दिख रहा है, ठीक है। तो इसको आप नंबर लाइन से समझ लेते हैं। तो देखिए नंबर लाइन से left hand limit, left hand और limit को समझ लेते हैं। तो लेफ्ट साइड से किसी पॉइंट की तरफ आप मूव करते हैं, सेवन, सेवन ले लिया हम लोगों ने, ठीक है। तो लेफ्ट साइड से सेवन की ओर मूव करेंगे तो x not equal to seven होगा, है ना, x not equal to seven होगा तो सेवन से कोई छोटा ही वैल्यू होगा, तो यहाँ पर कोई छोटा वैल्यू होगा, तो सेवन से छोटा है इसीलिए x टेंस टू होगा क्या, सेवन माइनस, है ना, समझ गया होगा आप लोग, x tends to seven minus होगा इस एग्जाम, इस एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। और यही चीज़ राइट हैंड limit में प्लस में आ जाएगा। चलिए अब राइट हैंड limit देख लेते हैं। उससे पहले इसका थोड़ा सा डिटेल्ड वे में लिखा हुआ देख लेते हैं। थ्योरी क्या है कि जब ये जो वैल्यू है, इस ये जो limit का वैल्यू, इसका मतलब क्या होता है, that the value of f x, f x मतलब वाई का जो वैल्यू है, y equal to f x है ना, y equal to f x है, फंक्शन में आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो y equal to f x का वैल्यू क्या होगा जब x a की ओर मूव कर रहा होगा। एफ एक्स का वैल्यू बताइए जब x का वैल्यू, जब हम लोग a की ओर मूव कर रहे हैं किस साइड से, लेफ्ट साइड से, ठीक है। तो अब लेफ्ट साइड से मूव कर रहे हैं तो ए एक्स का कहीं यहाँ पर होगा वैल्यू, एक्स का वैल्यू कहाँ पर होगा, कहीं ए के पीछे कहीं होगा, और ए के पीछे जो वैल्यू होगा कैसा होगा, ए से छोटा होगा। लेफ्ट हैंड साइड तो सारे वैल्यू स्मॉलर होते हैं, ठीक है, तो ए से स्मॉलर वैल्यू होगा, इसीलिए हम लोग कह सकते हैं ना कि एक्स लेस देन ए, इसीलिए लेफ्ट हैंड limit में एक्स का वैल्यू ए से क्या होता है, लेस देन। तो चलिए अब राइट हैंड limit को देख लेते हैं। सिमिलर वे में है राइट हैंड limit, उसमें था कि limit x tends to a minus, इसमें है limit x tends to a plus f x, ठीक है, या फिर प्लस ज़ीरो, मतलब एक बहुत ही स्मॉल नंबर ऐड में, तो वो लिखिए या ए प्लस लिखिए, बात बराबर है। तो ये प्लस साइन आपको क्या बता देगा कि ये राइट हैंड limit है, ठीक है। अब इसका नंबर लाइन से समझ लेते हैं। तो देखिए नंबर लाइन में सेम एग्जांपल सेवन के लिए अगर हम बात करते हैं और सेवन की ओर हम लोग एक्स एक्सिस पर राइट से आ रहे हैं, तो राइट से आ रहे हैं तो एक्स का वैल्यू कहाँ पर होगा, क्योंकि एक्स तो नॉट इक्वल टू सेवन होगा। अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ limit का पहला वीडियो हमारे चैनल पर जाकर देख लीजिए। तो देखिए x not equal to seven होगा तो राइट हैंड साइड का तो सारा वैल्यू बड़ा होगा, सेवन है, एट है, नाइन है, टेन है, तो सारा वैल्यू तो बड़ा होगा। तो जो भी x का हम लोग वैल्यू मिलेगा वो सेवन से बड़ा होगा, इसीलिए x tends to seven plus, मतलब सेवन से थोड़ा बड़ा वैल्यू होगा।
है ना, समझ गए। चलिए इसका अब रिटर्न फॉर्म क्या है वो देख लेते हैं। The value of f x मतलब y equal to f x, है ना, y equal to f x approach, क्या लिखा हुआ है, approach the number as x approach a from right. मतलब, मतलब ये कि ए की तरफ, मतलब ये कि ए की ओर जब हम लोग राइट से मूव कर रहे हैं तो एफ एक्स का जो वैल्यू आएगा वो होगा राइट हैंड limit. और सिमिलर वे में राइट हैंड साइड क्या होता है, ए से तो सारे नंबर बड़े ही होंगे, है ना, तो एक्स का वैल्यू इस केस में ए से बड़ा होता है, ठीक है, ए से सारे बड़े वैल्यू होते हैं। जैसे आप एग्जांपल में देख लीजिए, राइट साइड में सेवन से सारे बड़े वैल्यू हैं तो इसके जस्ट पहले भी क्या होगा, बड़ा वैल्यू होगा, इसीलिए सेवन प्लस होगा राइट हैंड limit में, और लेफ्ट हैंड limit में क्या होगा, अब आप खुद अब आंसर दे दीजिए। सेवन के पीछे जो वैल्यू होगा सेवन से छोटा होगा, इसीलिए x tends to seven minus. तो चलिए अब हम लोग right hand limit left hand limit को अच्छे से जान लिया। अब हम लोग जान लेते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ limit, जो आज का टॉपिक है इस वीडियो का। तो एग्जिस्टेंस ऑफ limit के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो देखिए कंडीशन क्या है, कुछ बड़ा कंडीशन नहीं है, आपको limit निकालने बस आना चाहिए, जो कि हमारे पिछले वीडियो में अच्छे से बता दिया गया है हर थ्योरम के साथ, ठीक है। तो अगर आपको नहीं आता limit या कोई कंफ्यूजन तो प्लीज़ पिछले वीडियो को देख लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें हम लोग क्या देखते हैं कि left L left hand limit is equal to होना चाहिए right hand limit. Left hand limit और राइट हैंड limit किसी पॉइंट ए पर, सेम पॉइंट है सेम फंक्शन है, किसी पॉइंट ए पर दोनों का दोनों साइड से limit इक्वल होना चाहिए, मतलब लेफ्ट साइड से भी और राइट साइड से भी। तो एक क्वेश्चन आ सकता है मन में कि क्या लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit अलग भी होता है। तो चलिए इसको समझ लेते हैं ग्राफ से। तो देखिए सबसे पहला ग्राफ, इस ग्राफ में भी हम लोग क्या निकाल रहे हैं, limit x tends to, limit x tends to एक बार निकालेंगे लेफ्ट हैंड limit और एक बार निकालेंगे राइट हैंड limit. तो चलिए पहले लेफ्ट साइड से बढ़ते हैं। तो लेफ्ट साइड से जैसे ही हम लोग ए की तरफ मूव कर रहे हैं, एक्स टेंड्स टू ए है, ठीक है, तो ए की तरफ जैसे जैसे हम लोग मूव कर रहे हैं तो एफ एक्स का वैल्यू, वाई एक्सिस का वैल्यू किस ओर की, किस पॉइंट की ओर मूव कर रहा है, y का वैल्यू b की तरफ मूव कर रहा है। और जब हम लोग राइट से इसी ए की ओर आ रहे हैं तो फंक्शन का वैल्यू किस ओर की तरफ बढ़ रहा है, बी की ओर, है ना। दोनों केस में बी की ओर, मतलब लेफ्ट हैंड limit भी B, right right hand limit भी बी आ रहा, मतलब दोनों का वैल्यू क्या है, सेम है। और इस एग्जाम्पल के लिए क्या हो जाएगा, बी। तो राइट हैंड limit और लेफ्ट हैंड limit जब इक्वल होता है तो उस पॉइंट पे limit निकलता है, और जब नहीं होगा तो limit उस पॉइंट पे नहीं निकलेगा। तो चलिए एक और एग्जांपल देख लेते हैं। इस एग्जांपल को गौर से देखिए। यहाँ पर जब यहाँ पर जब हम लोग लेफ़्ट साइड से ए की ओर मूव कर रहे हैं तो इसका वैल्यू आ रहा है बी, मतलब limit का वैल्यू क्या आ रहा है, बी। लेकिन जब हम लोग राइट साइड से मूव कर रहे हैं ए की ओर, राइट साइड से मूव कर रहे हैं ए की ओर, तो वैल्यू क्या आ रहा है, सी। मतलब एक में आ रहा है बी और एक में आ रहा है सी, और बी और सी दोनों तो एक पॉइंट दिख नहीं रहा ग्राफ में, तो यानी दोनों का limit आ गया अनइक्वल, मतलब इस केस में limit एग्जिस्ट नहीं करेगा। ठीक है, जब दोनों limit left hand side limit या लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit जब इक्वल होता है तभी उस पॉइंट पर limit एग्जिस्ट करता है। तो चलिए अब इस पे कर लेते हैं एक क्वेश्चन, जिससे आपको एक माइंड मैप तैयार हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को गौर से देखिए और खुद से बनाइए, वीडियो पॉज करके पहले मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। क्या है कि एफ एक्स हमको निकालना है कहाँ पर, पॉइंट पर, एक्स टेंस टू ज़ीरो पर, मतलब पॉइंट दे दिया है क्या, ज़ीरो है ना, ज़ीरो दे दिया है पॉइंट कि आप ज़ीरो पर निकालिए। और जब ज़ीरो से वैल्यू लेस होगा, मतलब ज़ीरो से समझ लेते थोड़ा अच्छा से, देखिए मतलब ये कि ज़ीरो से जब वैल्यू x का छोटा होगा तो एफ एक्स का वैल्यू क्या लेना है, साइन एक्स बाई एक्स। और x का वैल्यू जब ज़ीरो से बड़ा हो, x ग्रेटर देन ज़ीरो हो, तो एफ एक्स का वैल्यू क्या आता है, टेन एक्स बाई एक्स। लेकिन हमको निकालना ये है कि limit x tends to zero f x, तो सबसे पहले ये देखना होगा ना कि एग्जिस्ट करता है या नहीं। तो चलिए अब आप निकालिए, इस वीडियो को पॉज करिए और इसका आंसर निकालिए। चलिए तो आई होप आप लोगों से ये क्वेश्चन बन गया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो जब x लेस देन ज़ीरो होगा तो हम लोग ये फंक्शन यूज़ करेंगे, और जब x ग्रेटर देन ज़ीरो रहेगा तो ये फंक्शन यूज़ करेंगे। अगर लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit ज़ीरो पर सेम आ गया मतलब पॉइंट ज़ीरो पर एग्जिस्ट करेगा limit, और अगर एग्जिस्ट करेगा तो x tends to zero पर limit का वैल्यू आएगा। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले लेफ़्ट हैंड limit निकाल लेते हैं। तो लेफ़्ट हैंड limit के लिए क्या होगा, देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है limit x tends to point क्या है ज़ीरो, तो ज़ीरो माइनस एफ एक्स। अब जब ज़ीरो से एक्स का वैल्यू छोटा होता तो हम लोग क्या लेंगे, साइन एक्स बाई एक्स। तो हम लोगों ने ले लिया साइन एक्स बाई एक्स। और हम लोगों ने अपने सेकंड वीडियो में, थ्योरम का वीडियो था वो, उसमें हम लोगों ने बात कर लिया था एक थ्योरम के बारे में जो कि था limit x tends to zero sine x by x, जिसका वैल्यू आता था वन। तो इतने पूरे का भी वैल्यू क्या आ गया, वन। मतलब ये कि लेफ़्ट हैंड limit का वैल्यू कितना आ गया, वन आ गया। तो चलिए अब राइट हैंड limit निकालते क्या वो भी वन आता है या नहीं। तो चलिए अब निकाल लेते हैं राइट हैंड limit. तो राइट हैंड limit के लिए हम लोगों ने लिख दिया limit x tends to zero plus. तो जब ज़ीरो से प्लस होता है वैल्यू एक्स का, तो हम लोग कौन सा फंक्शन यूज़ करने का है क्वेश्चन में, tan x by x, tan x by x. तो टेन एक्स बाई एक्स को यहाँ पर कर लेंगे एफ एक्स के जगह पे पुट। उसके बाद ये ये भी किसी थ्योरम पर ही बेस्ड है, मुझे देखने से लग रहा है। तो अगर आपको भी देख रहा है तो ये देखिए वो है ये theorem, when limit x tends to zero tan x by x का वैल्यू हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वन होता। तो सिंपली इस पूरे का भी वैल्यू क्या आ जाएगा, वन। तो राइट हैंड limit भी वन आया, लेफ्ट हैंड limit भी वन आया। मतलब ये कि देखिए left hand limit zero minus और zero plus right hand limit दोनों क्या आ गया, वन। मतलब इस पॉइंट ज़ीरो पॉइंट पे limit एग्जिस्ट करेगा। तो जब limit दोनों तरफ का सेम ही है तो हम लोग माइनस प्लस क्यों लगाएं, डायरेक्ट लिख देंगे limit x tends to zero f x is equal to zero point में limit क्या आएगा, राइट से और लेफ्ट से दोनों से सेम आएगा, वो है वन। तो अगर limit निकलेगा मतलब limit एग्जिस्ट करेगा तो सेम आएगा, है ना। limit एग्जिस्ट करेगा तो राइट हैंड limit और लेफ्ट हैंड limit तो सेम आएगा ना। तो उस ज़ीरो पॉइंट पर किसी भी करो, माइनस करो या प्लस करो तो वैल्यू तो वन ही आएगा। तो ये हो गया आज का क्वेश्चन। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये इसका बुकिश बुक में इस तरह से बनेगा, कैसे, तो देखिए लेफ्ट हैंड limit निकाल लिया हम लोगों ने, तो फंक्शन का वैल्यू क्या रखना होगा, जब x less than zero sine x by x, तो उसका वैल्यू क्या आ गया वन। सिमिलर वे में निकालेंगे हम लोग लेफ्ट हैंड limit, जिसमें कि जब x ग्रेटर देन ज़ीरो होगा तो लेंगे टेन एक्स बाई एक्स, जिसका भी वैल्यू आ गया, जिसका भी वैल्यू आ गया वन। और फाइनल स्टेज में हम लोगों ने देखा कि लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit दोनों है बराबर और इक्वल टू किसके है, वन के। इसीलिए हम लोगों ने लास्ट में लिख दिया कि क्योंकि hence limit are equal तो x tends to zero पर इसका वैल्यू क्या होगा? पहले हम लोगों ने लिख लिया क्या कि limit एग्जिस्ट करेगा। पहले हम लोगों ने लिख लिया कि limit एग्जिस्ट करेगा और limit एग्जिस्ट करेगा तो right hand limit equal to left hand limit is equal to one तो ये आ गया हमारा वन आंसर। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो चलिए friends, this is the question of a day. तो इसको आप करिए सॉल्व और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख कर दे दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो में कुछ सीखने को मिला, कुछ आपने नया सीखा, तो प्लीज़ इसका चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, कि बिना भूले कर लीजिएगा इसे लाइक और अपने दोस्तों को इससे शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि इससे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कंटिन्यूटी के बारे में, जो कि limit के बाद पढ़ना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर अभी भी आप लोग सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर इस चैनल को लाइक कर दीजिए। हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग बात करेंगे कंटिन्यूटी के बारे में।